Hey guys, welcome back to another video. आप सभी लोगों को पता ही होगा कि कक्षा 11वीं का जो गणित का ये जो 100% real paper होने वाला है, उस real paper का फुल solution जो है और कहीं नहीं मिल रहा है, सिर्फ हमारे चैनल के अलावा। तो फुल solution जो है इस वीडियो में होने वाला है, इस पूरी वीडियो में फुल solution होने वाला है पूरे पेपर का, मतलब 23 क्वेश्चन तक पूरा solution हम लोग इस वीडियो में कराने वाले हैं। बाकी हमने पार्ट्स में, पार्ट बाई पार्ट में solution करा रखे हैं, तो बाकी पार्ट्स को भी देख सकते हैं। आप लोगों के लिए इतनी मेहनत की है तो आप लोग एक सब्सक्राइब करवा दीजिए। और इस वीडियो में आप लोगों को क्या करना है, इस वीडियो से आप लोगों को करीबन 100 से 150 सब्सक्राइबर तो करवाने ही करवाने हैं, क्योंकि हम लोगों को जो है जल्दी से जल्दी थर्टी सेवन थाउजेंड सब्सक्राइबर करने हैं। सिर्फ 800 सब्सक्राइबर बचे हैं, आ, सिर्फ 800 सब्सक्राइबर बचे हैं, सिर्फ 800 सब्सक्राइबर। आप लोग अगर इस वीडियो में 800 बंदे भी देख रहे हैं, उनमें से अगर 500 बंदे भी सब्सक्राइब कर देंगे तो हो जाएगा, ये टारगेट पूरा हो जाएगा जल्दी से। तो आप लोग जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करवाएं। फिर है आप लोगों का सही विकल्प चुनकर लिखना है। तो सबसे पहले सही विकल्प का आंसर होगा पाई, मतलब सॉरी, हाँ, इसको क्या बोलते हैं, फाई, हाँ सॉरी फाई बोलते हैं इसे। और फिर आप लोगों का आएगा कि तत्सम, फिर आएगा थर्ड वाले में 5, फिर आएगा आप लोगों का 45% क्या 45 डिग्री रेडियन का माप होगा पाँच पाई बट दो, और फिर होगा 16 का इसका आंसर होगा 1, एंड सिक्स वाले का होगा माइनस थ्री बटे पच्चीस माइनस। फिर आएगा आप लोगों का फर्स्ट वाला question A union B, A union क्या होता है, तो इसका होता है आंसर फाई। यदि A into B, B into A हो तो समुच्चय ए और बी समुच्चय होंगे, तो ये होंगे समान समुच्चय। कौन से समान समुच्चय? ओके, ये आंसर रहे। आप लोग कहेंगे कि लिखने में प्रॉब्लम आ रही। थर्ड वाले में आएगा साइन थीटा, ठीक है, साइन मतलब साइन अल्फा, एंड फिर आएगा समिश्र संख्या पाँच माइनस तीन आई का संयुग्मी, तो इसका संयुग्मी होगा पाँच बाई थर्टी फोर माइनस तीन by thirty four I. Okay, and फिर होगा आप लोगों का एक्स के उन मानों को वो दिए गए हैं समीकाओं को असत्य कथन करते हैं, उन समीकाओं को क्या कहते हैं, तो हल समुच्चय, हल समुच्चय कहते हैं, ठीक है। और x minus x five x plus six y जो बड़ा होगा वो 7 से होगा, तो एक है अनिश्चित, ठीक है, अनिश्चित है ये, ठीक है, सिंपल है। फिर है सत्य और असत्य, ठीक है, सत्य और असत्य बताने हैं। तो सबसे पहला आप लोगों का हो जाएगा असत्य, मतलब सबसे पहला हो जाएगा आप लोगों का सत्य, सेकंड हो जाएगा सत्य, थर्ड हो जाएगा सत्य, फोर्थ हो जाएगा सत्य, फिफ्थ हो जाएगा सत्य, सिक्स्थ हो जाएगा सत्य, सिंपल है। फिर आप लोगों के आती हैं सही जोड़ियाँ, सही जोड़ियाँ और इजी हैं। टेन माइनस थीटा का ten minus ten theta, और इसका होगा सेकंड का A dash intersection B dash, sine का हो जाएगा कॉस थीटा, एक सौ अस्सी का हो जाएगा पाई, ए यूनियन बी का हो जाएगा A A union A dash union B dash, फिर है सेक नाइन्टी माइनस थीटा का हो जाता है कॉसेक थीटा और ए इंटू फाई तो हो जाएगा ई वाला फाई ही, जीरो का जीरो से मल्टीप्लाई करेंगे, फिर ये आप लोगों के हो जाते हैं। फिर पांचवें वाले क्वेश्चन है, मतलब ये पांचवें वाला क्वेश्चन है, तो इस पांचवें वाले क्वेश्चन के सॉल्यूशन है कि एक शब्द में उत्तर दीजिए, तो ये आप लोगों के कितने सात नंबर के होने वाले हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन का आंसर क्या होगा कि चार अवयव हैं उसमें, तो उसमें उप समुच्चयों की संख्या कितनी होगी, सोलह। फिर आप लोगों की फलनों में माइनस तीन रखेंगे तो मान कितना आएगा, इक्कीस आएगा, ठीक है, सिंपल है। एंड <clears throat> माइनस का इक्कीस आएगा, हाँ ठीक है, माइनस का इक्कीस तो नहीं आएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाता है, हाँ ओके। फिर आएगा कितने, एक डिग्री में कितने सेकंड होते हैं, तो एक डिग्री में होते हैं साठ सेकंड। एंड फोर्थ वाले में आएगा zero plus four I and सम्मिश्र संख्या माइनस थ्री प्लस आई का मापांक क्या है, तो वो है उसका मापांक under root ten and pi by two and minus pi by two, इसका आंसर होगा सेवेंथ वाले का। एंड सेवेंथ वाले में आप लोगों का हो जाएगा माइनस चार एंड सिक्स, और आप लोगों को इसमें ब्रैकेट का ध्यान देना है, ठीक है। एंड अब आ जाते हैं आपके क्वेश्चन नंबर, आपके क्वेश्चन नंबर छठवें पे। क्वेश्चन नंबर छठवें में है कि समीकरण x square plus x minus two को हल करके रोस्टर रूप में लिखना है, तो ये लिख चुके हैं रोस्टर रूप में। सेवेंथ वाले क्वेश्चन में ए और बी दो समुच्चय हैं, तो ए माइनस बी के वेन आरेख द्वारा प्रदर्शित करना है, तो ये वेन आरेख द्वारा प्रदर्शित कर दिया, इस प्रकार से आप लोग कर सकते हैं, ठीक है। फिर आता है question number eight. Question number eight में हमें एफ एक्स बराबर एक्स एक्स थ्री दे रखा है, जी एक्स बराबर टू एक्स माइनस वन दे रखा है, तो F plus G and into X and F minus G into X बताना है। तो जहाँ पर सबसे पहले तो ये फॉर्मूला होता है, इस फॉर्मूले में वैल्यू पुट कर देंगे, इजी है। और अब कहेंगे भैया माइनस वाला, तो यहाँ पर माइनस लगा देंगे, सिंपल। फिर नाइन्थ वाला क्वेश्चन हो जाता है, इसी प्रकार से नाइन्थ वाला क्वेश्चन रहा, इसका आप लोग देख सकते हैं सॉल्यूशन। एंड फिर आता है आप लोगों का टेंथ वाला, साइन पंद्रह का मान ज्ञात कीजिए। साइन पंद्रह का मान आप लोगों का हो जाएगा, साइन पंद्रह को हम किस प्रकार से लिखते हैं, पैंतीस माइनस तीस लिख सकते हैं। और फिर हम लिखेंगे कि साइन ए माइनस बी ई का सूत्र क्या होता है, sine A into cos B minus cos A into cos B, ठीक है। तो ये फॉर्मूला हो जाएगा। फिर आता है आप लोगों का 11th वाला क्वेश्चन कि कॉस नहीं सॉरी कॉट सेवेंटी फाइव का मान ज्ञात करना है। तो कॉट सेवेंटी फाइव का मान क्या हो जाएगा कि कॉट ए प्लस बी का सूत्र रख देंगे तो इस कॉट सेवेंटी फाइव का मान भी आ जाएगा two minus under root three, ठीक है। सिंपल है कि सबसे पहले अंडर रूट माइनस थ्री ई को हम पहले वैल्यू पुट कर देंगे आप लोगों की कि सबसे पहले कॉस पैंतालीस की वैल्यू कितनी होती है, कॉस पैंतालीस की वैल्यू होती है एक, कॉट तीस की वैल्यू होती है अंडर रूट तीन, सिर्फ ये दो याद रखनी है, ठीक है। कॉस पैंतालीस की होती है एक और कॉस तीस की होती है अंडर रूट तीन, याद हो गई होगी आप लोगों को, ठीक है। फिर आप लोगों का आता है बारहवां क्वेश्चन, बारहवें क्वेश्चन का ये रहा पूरा सॉल्यूशन। एंड फिर आता है थर्टीनवा क्वेश्चन, थर्टीनवा क्वेश्चन थोड़ा लेंदी हो जाता है, तो थर्टीनवा क्वेश्चन इस प्रकार से आप लोग देख सकते हैं, ये पूरा का पूरा थर्टीनवा क्वेश्चन रहा है, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप लोग। फिर आप लोगों का आता है हल कीजिए कि आप लोगों को फोर्टी एट एक्स दो सौ बार दिया रखा है, तो एक्स का हम डिवाइड कर देंगे 200 से, मतलब 48 से, तो क्या आएगा एक्स बराबर 4.6, तो एक्स जब एक प्राकृतिक संख्या है तो एक दो तीन चार, ठीक है, इसे ब्रैकेट में बंद कर देंगे, सिंपल है, ये आप लोगों का आंसर हो जाएगा, ठीक है, ये रहा। फिर आता है हमारा फिफ्टीनवा क्वेश्चन, फिफ्टीनवें क्वेश्चन में हमसे क्या पूछ रहा है, फिफ्टीनवें क्वेश्चन में बोला है कि पंद्रह एक्स जो है वो बड़ा है सौ से, तो अगर हम पंद्रह का मतलब हम अगर हम क्या करेंगे, अगर हम पंद्रह सौ का डिवाइड कर देंगे पंद्रह में तो कितना आएगा सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स, और अगर ये प्राकृतिक संख्या है तो माइनस अनलिमिटेड तक चलेगी, कहाँ तक, छः तक, ठीक है। और यहाँ तो इन्फिनिटी नहीं लिखेंगे आप लोग, प्राकृतिक संख्या इन्फिनिटी यहाँ नहीं लिखना पड़ता, ठीक है। फिर है समुच्चय, आप लोगों का समुच्चय माइनस वन जीरो वन में सभी उपसमुच्चयों की सूची बनानी है, तो आप लोग सभी उपसमुच्चयों की सूची बना सकते हैं। एक उपसमुच्चय फिक्स रहता है फाइव, फिर दूसरा उपसमुच्चय हो जाएगा वन, तीसरा हो जाएगा जीरो, चौथा हो जाएगा वन, फिर फिर हो जाएंगे माइनस वन जीरो वन, फिर हो जाएंगे जीरो वन, तो ये ऐसे ऐसे करके सात हो गए, और फिर लास्ट हो जाएगा minus one zero and one, तो ये हो जाएंगे आप लोगों के पूरे आठ के आठ इनके उपसमुच्चय। ये रहे इनके उपसमुच्चयों की सूची, इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं आप लोग, इनके उपसमुच्चयों की सूची रही, ओके। फिर आता है हम लोगों का सत्रहवां क्वेश्चन, सत्रहवें क्वेश्चन का ये रहा पूरा आंसर, परिसर प्रांत सह प्रांत ये रहे। फिर अठारहवां क्वेश्चन, दो वृत्तों की चाप हमारे साठ और सेवेंटी फाइव दे रखी है, तो अब आप लोगों को बताना है उनकी त्रिज्या का अनुपात ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो उनकी त्रिज्या का अनुपात ज्ञात करना है, तो उनकी त्रिज्या का अनुपात हो जाएगा साठ, ठीक है, साठ, और रेडियन में बदलेंगे तो ये हो जाएगा। एंड इस प्रकार से आप लोगों की पूरे के पूरे त्रिज्या का अनुपात हो जाएगा आर अनुपात आर वन अनुपात are to पाँच अनुपात चार, ठीक है, सिंपल है। एंड फिर आता है हमारा उन्नीसवां सवाल, उन्नीसवें सवाल में one plus I one minus I को हम एम से लेंगे बराबर एम, तो एम जो है एक न्यूनतम पूर्णांकों को ज्ञात कीजिए, तो एम न्यूनतम पूर्णांकों को ज्ञात करेंगे हम, तो सबसे पहले one plus I upon one minus I M equals to one तो न्यूनतम मान रखेंगे तो सबसे पहले आई जो है नीचे नहीं रखा जाता, ऊपर रखेंगे। और तो हम इसका परिमेयकरण कर देंगे तो m का न्यूनतम मान क्या आएगा, चार होगा m का न्यूनतम मान, ठीक है। ये उन्नीसवां सवाल रहा। एंड ये बीसवां सवाल हम आप लोगों को दिखा देते हैं। क्रमगत विषम संख्याओं के ऐसे युग्म ज्ञात कीजिए जिनमें दोनों संख्याएं दस से बड़ी हों और उनका युग्म चालीस से कम हो, ठीक है। तो इसका बीसवें वाले क्वेश्चन का आप लोग सॉल्यूशन देख लेंगे। सबसे पहला आप लोग लिखेंगे x, फिर लिखेंगे x plus two, फिर लिखेंगे दस, ये समीकरण वन हो जाएगा, समीकरण टू हो जाएगा, और फिर इन्हें सॉल्व करेंगे दोनों पक्षों में टू का टू से भाग देने पर, दो से भाग देने पर, तो हमारे पास क्या आएगा, x जो आएगा उन्नीस से छोटा आएगा, ठीक है। X जो आएगा उन्नीस से छोटा आएगा, सॉरी x जो आएगा उन्नीस से छोटा आएगा, एंड ये हो जाएंगे उनके युग्म ग्यारह तेरह, तेरह पंद्रह और पंद्रह सत्रह और सत्रह उन्नीस, उन्नीस से बड़ा नहीं हो सकता है। फिर उन इक्कीसवें के बाद के सारे सॉल्यूशन आप लोगों को हमारे पार्ट, पार्ट सिक्स वाली वीडियो में देखने को मिल जाएंगे। पार्ट सिक्स वाली वीडियो आप लोग जाकर देख सकते हैं, लिंक इन the description और कमेंट बॉक्स में भी हम दे देंगे। और आगे के मतलब वीडियो लेंदी हो रही है, वरना तो मैं बता सकता था, वरना आप लोग इक्कीस वाला सवाल तो दे ही सकते, देख सकते हैं कि मैं समझा ही देता हूँ कि यूनियन वाला है वन टू थ्री फोर, इसमें ए, ए यूनियन बी का डैश बराबर बताना है कि A dash intersection B dash, ठीक है। ये प्रूफ करना है कि ये बराबर होता है कि नहीं, तो ये आप लोगों का प्रूफ हो जाता है, हैंस प्रूफ, ठीक है, हैंस प्रूफ। और यहाँ पर आप लोगों की मैं वीडियो ख़त्म कर रहा हूँ। आगे के बाईस और तेईस का सॉल्यूशन देखने के लिए आप लोग हमारे, अ, पार्ट सिक्स वाली वीडियो को देख सकते हैं। इस वीडियो में मतलब मैंने कहा वीडियो लंबी नहीं हो, वरना तो मैं समझा देता हूँ आप लोगों को, पूरी पीडीएफ तो दिखाई दी है, स्लोमो में करके इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं आप लोग, ठीक है। तो वीडियो पूरी ख़त्म होती है यहीं पर। I hope आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी, अगर पसंद आई है तो वीडियो को कर दीजिए जल्दी से लाइक, चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब, और चैनल में इस वीडियो से सौ से डेढ़ सौ सब्सक्राइबर तो आने ही चाहिए, क्योंकि पूरा का पूरा सॉल्यूशन दिया है इतनी मेहनत करके आप लोगों के लिए। चलिए मैं मिलता हूँ आप लोगों से किसी नई वीडियो में।